मेरा नाम प्रेमलता मित्तल है। मेरा अनुभव ये है कि मेरी बेटी की शादी थी और वो सूरज वाटिका में थी, तो हम लोग सारे जा चुके थे, घर में सिर्फ मैं ही अकेली थी। तो लास्ट में जब हम पहुँचे वहाँ पे सब तैयारियाँ, सब बारात भी पहुँच चुकी थी। तो जब फेरों के टाइम हुआ, फेरों के टाइम किसी ने पीछे से हमारे हॉल में कुंडा खोल के कोई अटैची चोरी करके ले गया। अटैची में हमारे सारा गोल्ड था, कैश था और लड़की के कुछ कपड़े भी थे। तो जब वो चोरी करके ले गया, सारे कहीं चारों तरफ हल्ला मच गया भी इतने बड़े फार्म हाउस में हम अटैची को कैसे ढूंढे, उसमें ससुराल का उसका गोल्ड भी था। अब हमारी लड़की की इज्जत का सवाल था, हमारी भी इज्जत का सवाल था। सारे लोग उठ के चले गए, फेरों पे सिर्फ एक लड़की और दूल्हा और दुल्हन रह गए और सिर्फ मैं बैठी हुई रह गई। तो मैंने बैठे बैठे ही अपने सच्चे दिल से गुरुजी को पुकारा और कहा, जो मेरी नंद दीक्षित नहीं है, इस टाइम भी दीक्षित नहीं है, उनको एकदम पता नहीं क्या हुआ, किसी एक जमादार नहीं जा रही थी, उसको पकड़ के बहुत मारा। वो आज भी यही कहती है मुझे नहीं पता था मुझे क्या हुआ, मैंने उसको क्यों पकड़ा। उसके दो तीन थप्पड़ मारे, तभी उसका छोटा सा बेटा पास में खड़ा था और वो बोला, कहता मेरे मम्मी को क्यों मार रहे हो, मेरी मम्मी ने अटैची नहीं उठाई, मेरे पिता ने अटैची उठाई है, जो कि शराब पिए उधर पीछे दूर जाके लुढ़का हुआ है। तो फार्म हाउस बहुत बड़ा था, तो सारे पीछे से देखने के लिए निकले कहाँ पे है वो। एक पेड़ के नीचे अंधेरा बहुत था, चारों तरफ अंधेरा था, तो वो पीछे किसी पेड़ के पीछे जाके छुप कर बैठा हुआ था। तो उसको जब पीटा तो उसने फिर अटैची दी, अटैची में सारा सामान वैसे का वैसा था, वो अटैची को खोल ही नहीं पाया था। तो आज भी जब ये मैं याद करती हूँ इस बात को, तो मैं गुरुजी का बहुत धन्यवाद करती हूँ और भगवान करे मेरी भक्ति गुरुजी के प्रति दिन रात बढ़ती रहे और हमेशा मैं गुरुजी के चरणों में सत सत प्रणाम करती रहूँ। मैं gurudev से कभी भी दूर ना हो पाऊँ, एक पल के लिए भी। और मेरे gurudev sant shri asaramji bapu जी बहुत ही दीन दयाल है, बहुत ही दया करते हैं। उनको पुकारने से एक बार में सच्चे दिल से पुकारो तो वो दौड़े चले आते हैं और वो सबकी सुनते हैं। मेरे gurudev के चरणों में बार बार प्रणाम। hariom हरि।